हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत welcome. तो आज स्टूडेंट्स हम यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट शुरू करने जा रहे हैं, HAS टर्न इनटू HAVE. ये कंसेप्ट आपकी CLASS 1 English reader का कंसेप्ट है। तो ये देखिए, ये पेज नंबर है 64। यहाँ पे समझाया गया है कि HAS कैसे टर्न होता है HAVE में। तो यहाँ पे पहले मैं आपको इसकी यहाँ पे इंफॉर्मेशन, अ, यहाँ पे दूंगी कि HAS किसके साथ लगता है। HAS and HAVE. HAS लगता है हमारा सिंगुलर और HAVE लगता है प्लूरल। अब सिंगुलर प्लूरल क्या है? अब सिंगुलर क्या आ जाते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें हमारी सिंगुलर हैं, कौन से, जैसे singular plural, he, she, it, ये हमारी सिंगुलर है और ये हमारे प्लूरल, ही she it आ गए singular, you and they are plural. अब यहाँ पे जो ये वर्ड you है ये आपका सिंगुलर भी है और ये आपका प्लूरल भी है। वो कैसे, जब हम बात करते हैं do your work, अपना काम, अ, अपने आप, अ, स्वयं कीजिए, तो do your work by yourself. और आपको, अ, ये सेंटेंस आ सकता है जैसे कि आ-, आपको अपना काम खुद करना चाहिए, you should do your work yourself. यहाँ पे मैंने दूसरे बंदे को बोला कि मैं फर्स्ट पर्सन हो गई, दूसरा बंदा सेकंड पर्सन हो गया, यू होता है सेकंड पर्सन जब हम दूसरे से बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरे बंदे से बात की तो योर सेल्फ you आ गया। अब यहाँ पे एक बंदा है, अगर, अगर मैं यहाँ पे सेंटेंस बोलूँ कि आपको अपना काम अपने आप करना चाहिए, you should, uh, do your work yourselves. यहाँ पे मैंने एक बंदे के लिए नहीं you use किया, बहुत सारे बंदों के लिए you use किया है। तो यहाँ पे you plural हो गया और पहले वाले सेंटेंस में you should work your yourself यहाँ पे सिंगुलर था। तो नेक्स्ट देखते हैं, ये देखिए he she it and you and they. अब ये हमारे सिंगुलर हो गए, ये हमारे प्लूरल हो गए। अब बात आती है कि HAS कहाँ लगना है। HAS हमारा लगेगा सिंगुलर के साथ, सिंगुलर था इसके साथ, ही के साथ, शी के साथ और इट के साथ HAS. और HAVE, Have कहाँ लगेगा? Have लगेगा हमारा you, we, they. You, we, they, ये सारे प्लूरल हैं, एक से ज़्यादा हैं। वी हम कब यूज़ करते हैं? जब एक से ज़्यादा लोग होते हैं। हम बोलते हैं ना, हम मतलब एक से ज़्यादा है, हमारे सिवा और भी कोई है। दे। और एक और चीज़ कि आई के साथ भी यहाँ पे हमारा have लगता है। अब ये कनेक्शन हमने समझना है कि आई के साथ क्यों लगता है, ठीक है। तो जब ये, ये जो प्रोनाउंस, ये, अ, ये पर्सन्स होते हैं, ये first person, second person and third person. अब फर्स्ट पर्सन क्या आ जाएगा? आई, माय। जब हम अपने बारे में बात करते हैं, हमने किसी को अपने बारे में इंट्रोड्यूस करवाना तो हम ये बोलेंगे ना I am this और my self this और my name is this. तो अपने बारे में जब हम बात करते हैं that is I, first person. Second person आ गया जब हम दूसरे बंदे से, किसी दूसरे पर्सन से बात कर रहे हैं। Second person is you and third person क्या आएगा? ही, she, it. ये हमारे थर्ड पर्सन आ गए। और यहाँ पे एक रूल होता है कि जब हम ये जो have है ये इसको कहाँ लगाना है, देखो आई के साथ have, अब आई हमारा है फर्स्ट पर्सन। अब जो has लगता है, has लगता है थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ, has लगेगा थर्ड पर्सन सिंगुलर। अब थर्ड पर्सन सिंगुलर हमारा आ गया ये, इन दो, इन सब के साथ क्या लगेगा? इन सब के साथ लगेगा has. और have कहाँ लगेगा? First person singular. अब फर्स्ट पर्सन सिंगुलर इसके साथ कहाँ है? फर्स्ट पर्सन क्या है? आई, इसलिए आई के साथ हमारा लगेगा have. और यू, यू का हमें पता नहीं कि किस सेंटेंस में वो सिंगुलर है और किस सेंटेंस में वो प्लूरल है, तो इसलिए यू के साथ क्या लगेगा? यू के साथ भी हमारा have लगेगा। I hope आपको इसका कंसेप्ट समझ आ गया हो, कहाँ has लगना है, कहाँ have और कैसे आई के साथ have लगा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो I am Geeta. ये अपने आप को इंट्रोड्यूस करनी है कि हेलो मेरा नाम गीता है। जब हम किसी को इंट्रोड्यूस करते हैं तो हम आई बोलते हैं ना, I am Geeta.
I have a yo-yo, मेरे पास यो यो है। यहाँ पे आपको समझ लग गई अब हैव क्यों यूज़ हुआ है। I have yo yo, मेरे पास ये यो यो है। हैव और हैज़ का मेन मीनिंग होता है कि जब आप किसी चीज़, आपके पास किसी चीज़ की पोजेशन है, कोई चीज़ आपके पास है। It has a red thread. अब ये यो यो के बारे में बात की है, यो यो है हमारी नॉन लिविंग थिंग। ये आप मेरी वीडियो देख सकते हैं जहाँ पे मैंने बताया है ही she it वाली वीडियो, मेरी प्लेलिस्ट में आप देखें जहाँ पे डिटेल से बताया गया है ही कहाँ लगता है, शी कहाँ लगता है और इट कहाँ लगता है। अब यहाँ पे इट है, ये यो यो की बात हो रही है तो it has a red thread, yo yo का क्या रेड कलर का थ्रेड है। You are Ram, अब ये सेकंड पर्सन से बात कर रही है। You are Ram कि तुम राम हो। You have a bell, तुम्हारे पास एक बेल है। It says ding dong, और बेल कैसे बजती है? डिंग डोंग डिंग डोंग की आवाज़ निकालती है। We are boys, we have four balloons. अब ये बॉयज़ क्या बोलते हैं अपने आप को? हम, एक से ज़्यादा पर्सन है तो हम आ जाएगा। We are boys, we have four balloons, हमारे पास फोर बैलून्स हैं। One balloon has a hole, singular आ गया ना, वन, वन है, one balloon has a hole, एक बैलून के बीच में होल है। They are children, they have two kites. अब ये वो इन बच्चों के बारे में बात कर रही है तो क्या बोलेंगे उनकी तरफ इशारा करके कि वो, वो बच्चे हैं, उन, वो उनके पास टू काइट्स हैं। One kite is on the ground, उनमें से एक काइट कहाँ पर है? ग्राउंड पे है। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel. आगे इसके देखते हैं, cross out the wrong words in the following. Geeta has a ball और यो यो, गीता के पास क्या है? Yo yo. Ram has a shell और bell, bell. The bell says ding dong और ting tong, ding dong. The boys have four और five balloons, the boys have four balloons. Children have one और टू काइट्स, टू काइट्स। यहाँ देखेंगे कहाँ हैज़ लगना है, कहाँ हैव लगना है। सीधा कि हैज़ लगेगा सिंगुलर में, हैव लगेगा प्लूरल में, और एक्सेप्शनल पॉइंट क्या है कि आई और यू के साथ हैव लगना है। आई आ गया तो सीधा आपने हैव लगा देना है। It non living के साथ लगता है, it dash a red thread, it has. We dash four balloons, we आ गया, we have. One balloon has, they plural आ गया, have two kites. You have a bell.
ओके, तो यहाँ तक I hope आपको सारा कंसेप्ट समझ आ गया हो। तो बाकी कंसेप्ट्स देखने के लिए आप मेरी प्लेलिस्ट मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। तो till then bye bye and do like, share and subscribe my channel.